नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम बात करेंगे HDFC BANK के बारे में, जिसका वीकेंड में रिजल्ट आया हुआ है। सैटरडे को बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया हुआ था और रिजल्ट के चलते अगर आज आप देखोगे 20 जुलाई 2020 को HDFC BANK ने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया मार्केट में। तो यहाँ पे चलिए मैं आपको हाईलाइट करके दिखा दूं। यहाँ पे देखिए आज मिड एएसएस पे चार्ट ओपन कर रखा हुआ है और यहाँ पे देखिए HDFC BANK आज गैप अप के साथ खुला और क्लोज हुआ 1130 के आसपास, जो मंडे को बंद, फ्राइडे को 17 जुलाई को बंद हुआ था 1100 के आसपास, लेकिन आज देखिए इसमें अच्छी खासी तेजी देखने को मिली और ये देखिए अच्छी खासी छलांग लगा के ये ऊपर बंद हुआ 1130 के आसपास जाके ये बंद हुआ और 17 जुलाई को ये बंद हुआ था 1098 पे, तो 3% करीबन इसमें बढ़त देखने को मिली। तो चलिए जानते हैं HDFC BANK में क्या चल रहा है और किसके चलते HDFC BANK में ऐसी अच्छी खासी बढ़त देखने को मिल रही है। अगर आपके पास HDFC, HDFC BANK का होल्डिंग है तो उसके साथ आपको क्या करना है, बाय करना है, सेल करना है, क्या करना है, चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, उस सारे के बारे में डिस्कस करते हैं। तो देखिए मैं चार्ट को थोड़ा छोटा करता हूं, तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो 20 जनवरी को स्टॉक ने हाई बना था 1300 रुपए का और उसके बाद देखिए स्टॉक में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली और कोरोना वायरस के चलते 24 मार्च तक ये गिर के आपका आ गया 760 या 760 रुपए तक। उसके बाद देखिए स्टॉक में थोड़ी सी रिकवरी देखने को मिली और ये स्टॉक 29 अप्रैल तक चला गया 980 या 980 रुपए तक। उसके बाद फिर से देखिए स्टॉक में थोड़ी सी स्लम्प देखने को मिली, लेकिन स्टॉक अच्छा खासा रिकवरी किया, फिर से ये हाई बनाया और फिफ्थ जून का चला गया 1068 तक। उसके बाद अगर देखोगे स्टॉक में फिर से थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली और ये 20 जुलाई मतलब आज के डेट पे ट्रेड करा है 11:30 तक और ये आज गैप अप के साथ ओपन हुआ और अच्छा खासा परफॉर्म किया मार्केट के ऊपर। तो ये देखिए HDFC BANK का हाल है। और अगर हमको जानना है HDFC BANK का प्राइस टारगेट क्या है तो चलिए चलते हैं और जानते हैं एनालिस्ट का इनके बारे में क्या कहना है और एनालिस्ट HDFC BANK के बारे में क्या प्रेडिक्ट करते हैं। तो चलिए मैं आपको HDFC BANK का एनालिस्ट का रेटिंग पर दिखाता हूं। तो देखिए यहाँ पे हम आ चुके हैं। अगर आप देखोगे जो बहुत बड़ी दिग्गज ब्रोकरेज कंपनी है जेफरीज, उन्होंने बोला है, यहाँ पे देखिए मैं आपको हाईलाइट करके दिखाता हूँ, जो बहुत बड़ी कंपनी है जेफरीज, उन्होंने इसका बाइंग का रेटिंग मेंटेन करा हुआ है और आप क्लियरली देख सकते हो टारगेट प्राइस भी इंक्रीज करके गया हुआ है, 1350 को इंक्रीज करा हुआ है जो पहले से 1280 था। सिमिलर तरीके से नोमुरा का भी देखोगे, नोमुरा ने इंक्रीज करा हुआ है टारगेट प्राइस 1325 को जो पहले से 1225 था। सिमिलर तरीके से देखोगे मॉर्गन स्टैनली का जो है उनका टारगेट प्राइस इंक्रीज किया गया है 1425 को इंक्रीज किया गया है जो पहले से 1285 था।
और सीएलएसए जो है, और सीएलएसए जो है वो भी प्राइस इंक्रीज कर चुकी है, जो पहले से 1250 था अभी टारगेट प्राइस 1450 पे है। तो इस हिसाब से अगर आप देखोगे HDFC BANK जो करंट प्राइस उस HDFC BANK का है, देखिए दोस्तों 1135 है, और इसको अगर आप टारगेट प्राइस देखोगे तो टारगेट प्राइस कम से कम आ रहा है आपका, हर केस में टारगेट प्राइस कम से कम 1350 से लेके 1350 से लेके ये आ रहा है आपका 1450 तक। तो देखिए अच्छी खासी मार्जिन है अभी तक, इसमें और भी बुलिशनेस बाकी है। तो हम यही सजेस्ट करेंगे कि अगर आपके पास होल्डिंग पड़ी हुई है, अगर आप HDFC के लॉन्ग टर्म होल्डर हो तो आप इस स्टॉक को होल्ड करके रख सकते हो, क्योंकि इसमें और भी बुलिशनेस बाकी है, ये और भी ऊपर जा सकता है। जैसे आप देख सकते हो बड़े बड़े ब्रोकरेज कंपनीज के एनालिस्ट इसका टारगेट प्राइस अप कर चुके हैं। ये 1130 से 1450 तक जा सकता है कम से कम इसमें, और तीन सौ रुपए तक की, यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ, तीन सौ रुपए तक का इसमें और भी प्रॉफिट होने को बाकी है। तो चलिए इसी के साथ हम टिकर टेप पे चलते हैं और जानते हैं HDFC BANK में और क्या चल रहा है और इसके कुछ रेशियोज भी जान लेते हैं। तो देखिए मैं आपको लेके आया हूँ टिकर टेप पे और यहाँ पे आप देख सकते हो HDFC BANK को 46 एनालिस्ट कवर कर रहे हैं। बहुत ही अच्छी बात है, इंडिया का सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक, बैंक है मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से। तो और उस हिसाब से अगर आप देखोगे 46 एनालिस्ट है 93% इसको बाय का रिकमेंडेड दे रहे हैं। उसका मतलब स्टॉक और भी अच्छा परफॉर्म करने वाली है आने वाले दिनों में। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं प्राइस फोरकास्टिंग क्या है। प्राइस फोरकास्टिंग अगर मैं दिखाऊं आपको तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो अच्छा खासा हायर रिटर्न का एक्सपेक्टेशन। यहाँ पे देखिए लिखा गया है हायर एक्सपेक्टेशन, अच्छा खासा रिटर्न है। और देखिए एक्सपेक्टेड रिटर्न 14.25% है फ्रॉम करंट प्राइस। आज के डेट पे देखिए प्राइस है 1098 बेसलाइन प्राइस है और ये फोरकास्टिंग किया जा रहा है एक साल के लिए, जो कि जुलाई 2021 के लिए वैलिड है। अगर आप देखोगे हाई रेंज पे प्राइस फोरकास्टिंग है 1555, जो कि हम पिछले कुछ मिनटों पहले देखे ब्रोकरेज फर्म बोले 1350 से 1450, लेकिन यहाँ पे अगर देखिए हाई रेंज पे 1550 तक इसका प्राइस फोरकास्टिंग किया जा रहा है। मीडियम रेंज पे किया जा रहा है 1255 और लो रेंज पे है 960। अगर इसका रेवेन्यू फोरकास्टिंग करोगे तो ये देखिए इसका प्राइस फोरकास्टिंग आ गया। तो इसी के साथ चलते हैं हम अपने चार्ट पे वापस चलते हैं और जानते हैं HDFC BANK के बारे में और कुछ जरूरी बातें। तो चलिए बैंक का हम चार्ट पे वापस आ चुके हैं और HDFC BANK का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज देख लेते हैं। फाइव डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आ रहा है आपका 1096, टेन डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आ रहा है आपका 1088, ट्वेंटी डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आपका 1072, फिफ्टी डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आपका thousand thousand thirty one, hundred day का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है आपका थाउजेंड थर्टी फोर और टू हंड्रेड डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आ रहा है आपका थाउजेंड सेवेंटी के आसपास। ठीक है, तो अगर आप एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की बात करोगे तो यहाँ पे देखो स्टॉक जो है आज बंद हुआ है 1130 के आसपास, तो वो भी मैं आपको यहाँ पे लिख के दिखा दिखा दिया हूँ, आज बंद हुआ है 1130 के आसपास। तो अगर आप देखोगे 1130 जो है वो exponential moving average five day का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को क्रॉस कर चुका है, टेन डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को क्रॉस कर चुका है, ट्वेंटी डे का भी क्रॉस कर चुका है, फिफ्टी डे का भी क्रॉस कर चुका है, हंड्रेड डे क्रॉस कर चुका है, टू हंड्रेड डे क्रॉस कर चुका है। इससे क्लियरली पता चलता है ये स्टॉक बहुत ही बुलिश है आजकल और ये स्टॉक और भी ऊपर जाने वाली है। लेकिन अगर ये स्टॉक नीचे गिरता है तो आपको अपना स्टॉप लॉस भी रेडी रखना रहेगा। तो कौन से लेवल पे आप स्टॉप लॉस लगाएं? तो स्टॉप लॉस लगाने के लिए देखिए यहाँ पे आपका 200 डे का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है 1070, आप इसके आसपास स्टॉप लॉस लगा सकते हो। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है भैया, अभी चल रहा है थाउजेंड इलेवन हंड्रेड थर्टी के आसपास। अगर आप 1070 लगाते हो तो इमीडिएटली अगर प्राइस में थोड़ा सा फ्लक्चुएशन आता है तो इमीडिएटली आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। तो आप इससे बचने के लिए और थोड़ा सेफ खेलने के लिए, आप अपना प्रॉफिट को बचाने के लिए, नुकसान को कम करने के लिए आप और थोड़ा कम में स्टॉप लॉस लगाइए। तो कम कौन सा रहेगा स्टॉप लॉस, देखिए लगाइए, फिर आप जाके हंड्रेड डे का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है थाउजेंड थर्टी फोर या फिर जो फिफ्टी डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है थाउजेंड थर्टी वन, आप इसके आसपास अपना स्टॉप लॉस लगाओ। तो ये देखिए फिफ्टी डे का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है या हंड्रेड डे का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है थाउजेंड थर्टी वन से थाउजेंड थर्टी फोर, इसके आसपास आप अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हो शॉर्ट टर्म में अपना प्रॉफिट बचाने के लिए या फिर नुकसान को कम करने के लिए। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो चलिए मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, अगर यहाँ पे आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, लॉन्ग इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आपको कोई चिंता की बात नहीं है, क्योंकि देखिए लॉन्ग टर्म में HDFC BANK जा सकता है आपका, जैसे बार बार बोला गया ये जा सकता है इलेवन हंड्रेड इलेवन हंड्रेड बोल रहा हूँ, ये थर्टीन हंड्रेड फिफ्टी से लेके इसको मैं इरेज कर देता हूँ, ये थर्टीन हंड्रेड फिफ्टी से लेके जा सकता है आपका फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी तक, थर्टीन फिफ्टी से लेके जा सकता है फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी तक या फिर फिफ्टीन हंड्रेड तक भी जा सकता है। तो चलिए देखिए अच्छा खासा इसमें अपसाइड देखने को मिल रहा है, तो इसीलिए आप थोड़ा सा केयरफुल रहो। और इसका अगर हम बॉलिंजर बैंड ओपन करेंगे तो आप क्लियरली देख सकते हो बॉलिंजर बैंड से। तो चलिए इसका मैं बॉलिंजर बैंड को ओपन करता हूँ। बॉलिंजर बैंड को अगर मैं, मैं एक्सपांड करके देखूँ तो देखिए बॉलिंजर बैंड में दो रहते हैं, एक मिडिल लाइन, एक अपर लेवल और एक लोअर लेवल। इसका बॉलिंजर बैंड का मिडिल लाइन बन के आ रहा है, जो अपर लेवल का जो है वो आ रहा है आपका 1100। बॉलिंजर बैंड को जो अपर लेवल है वो यहाँ पे मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ। बॉलिंजर बैंड का जो अपर है वो आ रहा है आपका 1136, जो आज के क्लोजिंग प्राइस से पांच रुपए ऊपर है। और अगर इसका लोअर बैंड देखोगे, ये देखिए बॉलिंजर बैंड का बन गया अपर लेवल, ठीक है, इसके मैं यू लिख लेता हूँ। अगर लोअर रेंज की बात करूं, बॉलिंजर बैंड का लोअर रेंज आ रहा है थाउजेंड ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे आप ध्यान देके देखो थाउजेंड ट्वेंटी वन इसका लोअर रेंज बन रहा है। और इसका जो मिडिल रेंज बन रहा है, मिडिल रेंज बन रहा है थाउजेंड सेवेंटी नाइन, ठीक है, जो आपका ट्वेंटी डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के आसपास है। अगर आप बॉलिंजर बैंड को देखोगे तो बॉलिंजर बैंड आपको ये बोलता है, देखिए बॉलिंजर बैंड आपको प्राइस कितना वैरी करेगा और स्टॉक का प्राइस का रेंज क्या है वो बताता है। थाउजेंड सेवेंटी नाइन आपका मिडिल बैंड बन गया। बॉलिंजर बैंड आपको बताता है कि ये देखिए स्टॉक का रेंज क्या है, ये कितना ऊपर जा सकती है और कितना नीचे जा सकता है। तो प्राइस का रेंज हमें पता चल गया। अभी शॉर्ट टर्म में ट्वेंटी डेज का बॉलिंजर बैंड का प्राइस का रेंज है इलेवन थर्टी सिक्स से लेकर थाउजेंड ट्वेंटी वन के आसपास। तो स्टॉक का प्राइस देखिए शॉर्ट टर्म में भी रेंज के अंदर ही है, रेंज को क्रॉस करके बाहर नहीं गया है। और इससे आपको ये पता चलता है कि स्टॉक का रेंज जो है आज बंद हुआ है थाउजेंड थर्टी पे, तो कल हो सकता है ये और पांच पॉइंट ऊपर जाए और थाउजेंड थर्टी सिक्स तक भी टच करे। तो ये देखिए हम बात करेंगे बॉलिंजर बैंड की। तो इसी के साथ चलते हैं और देखते हैं इसका आरएसआई और एमएसीडी भी एक बार देख लेते हैं। आरएसआई देखिए काफी अच्छा है, अगर मैं यहाँ पे हाईलाइट करके दिखाऊं, आरएसआई देखिए 64 है, ना ही ओवरबोट कैटेगरी में है ना ही ओवरसोल्ड कैटेगरी में है। एमएसीडी के भी देखो कि लाइन अच्छा है और कुछ दिनों के बाद यहाँ पे अच्छा खासा बुलिशनेस आपको देखने को मिल सकता है। उस हिसाब से अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हो और आपको HDFC BANK में नया पोजीशन इनिशिएट करने हैं तो मैं आपको क्लियर सजेस्ट करूंगा, आप इसका जो फाइव डे या टेन डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है जो इलेवन हंड्रेड, जो इलेवन हंड्रेड से लेके यहाँ पे मैं फिर से आपको लिख के दिखा देता हूँ, जो इलेवन हंड्रेड से लेके थाउजेंड एट्टी के आसपास जा रहा है, इसके आप आप नया पोजीशन इनिशिएट कर सकते हो। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो आपको बार बार बोलता हूँ कोई दिक्कत नहीं है, आप इस पे पोजीशन होल्ड करके रख सकते हो, क्योंकि ये स्टॉक और भी बुलिश हो सकता है और भी ऊपर जा सकता है। तो इसी के साथ देखिए हम HDFC BANK का भी एनालिसिस कर गए। और आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। इसी के साथ मैं ये वीडियो समाप्त करना चाहता हूँ, लेकिन वीडियो समाप्त करने से पहले मैं फिर से आपको याद दिला दूं, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।